नमस्कार दोस्तों, अगर आपके पास इंडस्ट्रियल सिलाई मशीन है, चाहे किसी भी कंपनी की इंडस्ट्रियल सिलाई मशीन हो, चाहे जुकी कंपनी की है या फिर जैक कंपनी की है या ब्रदर कंपनी की है, किसी भी कंपनी की इंडस्ट्रियल सिलाई मशीन है और उसका जो ये रेगुलेटर होता है टाका छोटा बड़ा करने वाला, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं स्टिच एडजस्टमेंट रेगुलेटर और कुछ लोग इसको बोलते हैं स्टिच लेंथ रेगुलेटर और इसे हम आम भाषा में बोलते हैं टाका छोटा बड़ा करने वाला रेगुलेटर। अगर ये रेगुलेटर खराब जाता है, इसको चेंज करना है, या फिर जो इसका टाके की सेटिंग होती है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर जो टाका होता है, नंबर होता है, अगर इस नंबर की सेटिंग गड़बड़ हो जाती है या फिर उल्टा पलटा सेट हो जाता है तो इसको हम कैसे सही करते हैं, इस वीडियो को देख के आप आसानी से दोनों चीज़ आप सीखने वाले हैं, इस रेगुलेटर को चेंज करना और इस रेगुलेटर की नंबर की सेटिंग करना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी लोगों को दिल से धन्यवाद करता हूं। आज हमारे चैनल पे पंद्रह हज़ार प्लस सब्सक्राइबर हो गए हैं, उसकी खुशी में आप सभी लोगों को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको इस रेगुलेटर को चेंज करना है या फिर इस रेगुलेटर का जो नंबर होता है, सीरियल नंबर एक दो तीन चार पाँच छः सात, जो भी नंबर होता है, अगर इस टाके के नंबर को सेट करना है तो दोनों कंडीशन में आपको सबसे पहले इस रेगुलेटर को खोलना है। इसको खोलने के लिए देखिए रेगुलेटर के बीच में एक नट दिया रहता है, इस नट में आपको ऐसे पेचकस लगाना है। देखिए ऐसे पेचकस लगाना है और एक हाथ से आपको इस रेगुलेटर को ऐसे पकड़ लेना है, ठीक है। देखिए ऐसे पकड़ लेना है और उसके बाद आपको इस नट को ऐसे खोलना है। ध्यान रखें, बस आपका नट घूमना चाहिए, आपका ये रेगुलेटर नहीं घूमना चाहिए। इसको आपको रेगुलेटर को ऐसे पकड़ के रखना है और ऐसे नट को खोलना है। देखिए ये हमारा नट खुल गया, देखिए खुल गया ना। अब इसको खोलने के बाद फिर आपको देखिए क्या करना है, उसके बाद आपको इस पिन को ऐसे निकाल के साइड में इसको संभाल के रख लेना है, ठीक है। ध्यान रखें इसके अंदर का स्प्रिंग ना निकालें, बस आपको इसको पिन को निकाल के यहाँ साइड में ऐसे रख लेना है कहीं संभाल के। उसके बाद इस वाले पार्ट को खोल के बाहर निकालना है। इसको आप दो तरह से बाहर निकाल सकते हैं। पहला, इसको आप प्लास से पकड़ के घुमा के खोल के इसको बाहर निकाल सकते हैं, और दूसरा दूसरा देखिए कैसे निकालते हैं। दूसरे तरीके से निकालने के लिए आपको इस नट को इसके अंदर टाइट करना है। ये देखिए ऐसे अच्छी तरह से टाइट करना है। इस नट को यानी पेच को इसके अंदर पार्ट के अंदर टाइट करने के बाद फिर आपको इस पेच को उल्टा घुमाना है। जब आप इसको उल्टा घुमाएंगे तो जो आपका ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट खुलने लगेगा। अगर मान लीजिए आपके मशीन में इस नट को यानी पेच को उल्टा घुमाने पे ये पार्ट नहीं खुल रहा है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, उस कंडीशन में आपको इस वाले पार्ट को इस वाले पार्ट को प्लास से पकड़ के घुमा के खोल के निकाल लेना है, ठीक है। मेरे मशीन में ये ऐसे ही खुल जा रहा है तो मैं इसको ऐसे ही खोल लेता हूँ।
ये देखिए खुल रहा है, बाहर आ रहा है, ये खुल गया है। ये देखिए ये खुल गया ना। ये देखिए इसको खोलने से हमें ये फ़ायदा होता है दोस्तों, इसको खोल के निकालने से ये फ़ायदा है कि अगर आपका जो ये वाला पार्ट है अगर ये बीच में कहीं अटक रहा है, कहीं फंस रहा है, तो ये सही हो जाता है। ठीक है, इस पार्ट को इस मशीन से निकालने के बाद फिर आपको इसके अंदर जो नट कसा हुआ है इस नट को खोल के निकाल लेना है। इस नट को खोलने के लिए यानी पेच को खोलने के लिए आपको क्या करना है, पिलास के माध्यम से इस वाले पार्ट को, इस वाले पार्ट को पिलास से ऐसे पकड़ लेना है, फिर इस पेच को पेचकस के माध्यम से खोलना है। लेकिन फिलहाल मेरे पास प्लास नहीं है तो इसको मैं अलग स्टाइल से खोलने वाला हूँ। देख लीजिए मैं इसको कैसे खोलता हूँ, मैकेनिक का दिमाग देखिए। ये देखिए दोस्तों, इस पेच को खोलने के लिए मैंने अपने सिलाई मशीन को ऐसे हल्का सा ऊपर उठाया और यहाँ पे देखिए मशीन के पास यहाँ पे जो शेप दिया हुआ है इसके अंदर मैं इस वाले पार्ट को ऐसे फंसा दिया हूँ। ये देखिए इसके अंदर लगा के मशीन को इसके ऊपर से रख दिया हूँ। अब ये टाइट हो गया। फिर अब मैं इसके ऊपर, इस पेज के ऊपर पेचकस लगा के इस पेज को खोलूँगा। ये देखिए, ये देखिए खुल रहा है ना, देख लिए। ये होता है माइंड। ऐसे ही आप थोड़ा दिमाग का इस्तेमाल करेंगे ना तो आपको कोई मशीन में समस्या आएगी तो हल्का सा आप दिमाग का इस्तेमाल करके आप उस समस्या को आसानी से सही कर सकते हैं, समझे। ये देखिए हमारा ये पेज खुल गया है। अब देखिए इसके आगे क्या करना है। इस पार्ट से इस पेज को यानी नट को खोलने के बाद फिर इस पार्ट को इस मशीन के अंदर फिट करना है। इस पार्ट को मशीन के अंदर फिट करने से पहले इस पार्ट में यहाँ पे आप थोड़ा मशीन का ऑयल तेल लगा ले, फिर उसके बाद इस पार्ट को इसके अंदर ऐसे फिट करें। देखिए ऐसे दो तीन चूड़ी इसके अंदर लगा लेना है, कस लेना है। फिर कसने के बाद इस रेगुलेटर को इसके ऊपर, इस पार्ट के ऊपर कसना है, चाहे जैसे मर्जी रख के कस दीजिए। अभी हम सेटिंग नहीं कर रहे हैं, बस हमें इस वाले पार्ट को और अंदर लेके जाना है। अगर मान लीजिए इसके अंदर आप नट ला के नट टाइट करके फिर टाइट करके इसको अंदर करेंगे तो हमें नट खोलने में दिक्कत होगी, इसलिए हम इस रेगुलेटर को इसके ऊपर कस के इसको अंदर करेंगे, फिर उसके बाद इस रेगुलेटर को खोल के निकालेंगे और उसके बाद फिर नंबर की सेटिंग करेंगे। तो देखिए कैसे करता हूँ, इसके ऊपर इस रेगुलेटर को हम कसेंगे। ये देखिए अब इसको ऐसे कसते रहना है। ये देखिए ऑटोमेटिक ही जो आपका वाला पार्ट है वो अंदर जाता रहेगा। इस रेगुलेटर को कसते हुए आपको इस वाले पार्ट पर भी फोकस करना है। देखिए जिस पे हम रेगुलेटर कसे हैं, जिस पार्ट के ऊपर इस रेगुलेटर को हम कसे हैं और उसको अंदर करने के लिए यहाँ ऐसे घुमा रहे हैं, तो वो पार्ट जब अपने सही पोजीशन में पहुँच जाएगा तो जो आपका ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट आपका हल्का हल्का ऐसे हिलने लगेगा। देखिए ध्यान दीजिए, इस वाले पार्ट पे आप ध्यान दीजिए। ये देखिए हल्का हल्का हिल रहा है ना, ये देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे हिल रहा है ना, तो आपको इसको उसी समय रोक लेना है। जब आपका ये वाला पार्ट हल्का सा घूमना महसूस हो उसी समय आपको रोक लेना है। जब आपको ऐसा लगने लगे कि जो हमारे इस रेगुलेटर को ऐसे घुमाते समय इसके ऊपर प्रेशर पड़ रहा है, ये हिलने की कोशिश कर रहा है, तो आपको उसी समय इस रेगुलेटर को घुमाना रोक देना है। और रोकने के बाद फिर आपको इस रेगुलेटर को ऐसे हाथ से, एक हाथ से इसको पकड़ लेना है ताकि आपका रेगुलेटर ना घूमे। अब हमें इस वाले पेच को खोल के बाहर निकालना है, ठीक है। इस पेच को, नट को खोल के बाहर निकालना है। उसके लिए इस रेगुलेटर को अच्छी तरह से एक हाथ से पकड़ ले और एक हाथ से पेचकस के माध्यम से नट को खोलना है। ये देखिए ऐसे नट को खोल के बाहर निकाल लेना है। आजा बाबू आजा, चंदा मामा टूर के आजा बाबू। देखिए खुल गया ना। अब इसको खोलने के बाद आपको क्या करना है, देखिए इसको खोलने के बाद फिर आपको ये वाला पिन लेना है जो आपने पिन यहाँ से निकाला हुआ था। इस पिन को इसमें फिर दोबारा यहाँ पर लगाएंगे। इस पिन को इस पर लगाते समय आपको ध्यान देना है। देखिए इस पिन में दो साइड होते हैं, एक साइड ये पूरा चिपटा होता है, ठीक है, पूरा फ्लैट होता है, और दूसरे साइड में ये हल्का सा नुकीला सा बना हुआ होता है। तो आपको क्या करना है, इसके अंदर लगाते समय इस नुकीले वाले भाग को ऊपर बाहर की तरफ रखना है और जो इसका चिपटा वाला फ्लैट वाला भाग है इसको आप इसके होल के अंदर डाल देना है। ऐसे देखिए, ये देखिए चला गया ना अब। और यहाँ भी देख लीजिए हमारा जो ये वाला पार्ट था, ये वाला पार्ट अपनी जगह पे पहुँच चुका है। अब आपको क्या करना है, उसके बाद देखिए इस पिन को इसमें लगाने के बाद फिर उसके बाद आपको इसके ऊपर रेगुलेटर को सेट करना है। रेगुलेटर कैसे सेट करेंगे, ये देखिए यहाँ पे आपको मशीन के ऊपर कहीं ना कहीं निशान बना हुआ होगा। जैसे देखिए हमारे मशीन में यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये बिंदी सा निशान बना हुआ है, आपके ही मशीन में कहीं ना कहीं निशान बना हुआ होगा। तो उस निशान के पास आपको अपने रेगुलेटर का सबसे हाईएस्ट नंबर, देखिए जैसे हमारे रेगुलेटर में जीरो नंबर सबसे कम है और पाँच नंबर सबसे हाईएस्ट है। तो हमें क्या करना है, इसको यहाँ पे सेट करते समय जो आपका निशान है उस निशान पे आपको अपने रेगुलेटर का हाईएस्ट नंबर रखना है और इसके ऊपर, इस पार्ट के ऊपर रेगुलेटर को ऐसे सेट करना है। ये देखिए, ये देखिए जैसे ये पाँच नंबर दिखाई दे रहा है आपको ना, हाईएस्ट नंबर, इस निशान के पास ऐसे रखना है और इस रेगुलेटर को इसके ऊपर पूरे सही तरीके से, प्रॉपर तरीके से बिठाना है। ये देखिए ऐसे सही से बिठा के फिर आपको इसके अंदर, ये देखिए इसके अंदर पेच लगाना है जो हमने पेच खोला था। ये देखिए इस पेच को ऐसे लगाएंगे, इस पेच को फिर कसना है। इस पेच को कसते समय एक बार आप देख ले, चेक कर लें कि आपका जो रेगुलेटर का हाईएस्ट नंबर है वो नंबर आपके इस निशान के आमने सामने बराबर में है कि नहीं। इसके बराबर में आपके अपने रेगुलेटर के हाईएस्ट नंबर को रख के ही इस पेच को टाइट करें। ये देखिए ऐसे, इस पेच को, इस नट को टाइट करते समय एक हाथ से आप इस रेगुलेटर को अच्छी तरह से टाइट पकड़ कर रखें, क्योंकि इस पेच को कसते समय आपका रेगुलेटर नहीं घूमना चाहिए, ठीक है। ध्यान रखें इस बात का, आपका रेगुलेटर बिल्कुल भी नहीं घूमना चाहिए। अब ये देखिए हमारा ये पेच अच्छी तरह से पूरा टाइट हो गया है। अब ये देख लीजिए, ये देखिए अब रेगुलेटर ये देखिए जीरो नंबर पे आके रुक गया ना। अब ऐसे देखिए, ये देखिए अब ये पाँच नंबर पे आके रुक गया, निशान के सामने बिल्कुल पाँच नंबर आ गया। अब इसको कितना भी ऐसे घुमाएंगे अब ये नहीं घूमेगा। और ऐसे देख लीजिए, ऐसे नंबर बढ़ाएंगे, टाका बढ़ाएंगे आप, तो ये देखिए टाका आपका ये जीरो नंबर जो है इस निशान के पास आ गया। अब इसको कितना भी घुमाएंगे ऐसे ये नहीं घूमेगा, जीरो नंबर से आगे नहीं बढ़ेगा। और इधर की तरफ ये पाँच नंबर से आगे नहीं बढ़ेगा, ये देखिए, ठीक है। यानी कि अब आपका रेगुलेटर पूरी तरह से प्रॉपर तरीके से बिल्कुल सेट हो गया है। अब आपके मशीन में इससे कोई समस्या नहीं आने वाली है। देखिए बिल्कुल ओके हो गया आपकी मशीन। वीडियो कैसी लगी, कुछ सीखने को मिला तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। और सिलाई मशीन से जुड़े कोई सवाल पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं तो भी हमें कमेंट करके बताएं। और वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर करें जो सिलाई करते हैं, सिलाई सीखते हैं, ताकि उनको भी कुछ अच्छा सीखने को मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। अपना ख्याल रखिए। जाइए हमारे चैनल पर और भी काफ़ी सारी वीडियो पड़ी है, देखिए और सीखिए।